2008 मुंबई आतंग की हमले में शहीद वे हेमंद करकरे खलाफ एक बार फिर से अपनी जुबान खोली है 2008 के मालिगाव ब्लास की जाच की तुलना इमजनसी से करते वे प्रग्या सिंग ठाको ने कहा कि सच्चे देशभक्त हेमंद करकरे को देशभक्त नहीं मानते हैं प्रग्या के बायान को लेकर कॉंग्रस ने बीजेपी पर हमला बोला है ठीक सुना आपने भुपाल की बीजेपी सांसद शहीद हेमंद करकरे को देशभक्त नहीं मानते हैं हेमंद करकरे को पूरा देश सलाम करता है जान गवाकर भी आतंक्यों से मुकाबला करने वाले हेमंद करकरे देश के लिए हीरो हैं मुंबई आतंकी हमले के तौरान हेमंद करकरे की बहदुरी देश ने देखी लेकिन हेमंद करकरे को साध्वी प्रग्या सिंग ठाकुर निशाने पर ले रही क्योंकि उन्होंने 2008 के मालेगाउब लास्ट में साध्वी को जेल में बंद किया था हेमंद करकरे उस समय मुंबई ATS के चीफ थे 1975 की इमर्जेंसी के खिलाफ मध्यप्रदेश के सिहोर में हुए एक कारिक्रम में साध्वी प्रग्या ने 2008 मालेगाउब लास्ट की जाच को एक और इमर्जेंसी का और हेमंद करकरे के खिलाफ आगू एक इमर्जेंसी लगी थी 1975 में और एक इमर्जेंसी जेसी अवस्था बनी थी 2008 में जिसे दिन माले गाओं प्राश्ट में सादवी प्रग्या सिंग ठागर को अंदर पिया गया थी मैंने स्वयम उस चीछ को जहला भी है देखा भी है और सुना भी है और हमारे लोग हमेरे आचारी जिनोंने मुझे पढ़ाया कछा आठवी में उनकी उस हेमत करकरे ने जिसको लोग देशबक्त कहते हैं वहाँ के लोग ठकते नहीं है और वास्ता में जो देशबक्त है वो इसको देशबक्त नहीं कहते है शिक्षप को उनकी उम्यां दोड़ दे प्रग्या सिंग ठाकूर ने पहली बार हमन्त करकरे के खिलाप बयान नहीं दिया है 2019 के लोकसभा चुनाव के दौरान प्रग्या सिंग ठाकुर ने कहा था कि करकरे की मौद उनके श्राप से हुई है लेकिन जब हंगामा मचा तो प्रग्या सिंग ठाकुर को करकरे पर अपना अक्रामक रुख छोड़ना पड़ा था तब प्रग्या को बयान वापस लेकर माफि मांगनी पड़ी थी मैंने का तेरे सर्वनाश होगा ठीट सबा महीने में सूतक लगता है जब किसी क्या मृत्य होती है यह जन्ग होता है तो सूतक लगता है तो जिस दिन मैं गई थी उस दिन इसके सूतक लगया था और ठीक सबाब महीने में जिस दिन इसको आतंतवादियों ने मारा उस दिन सुन तक का अंभू हो गया यह हमारे ब्यक्तिकत पीडा थी वो मैंने बोली थी और हमें ऐसा लगा कि हमारे दुश्मन देश खुश हो रहे हैं अब जब एक बार फिर प्रज्या के बोल हेमंद करकरे के खिलाब बिगड़े हैं तो कॉंग्रिस को मौका मिला है प्रज्या सिंग ठाकुर के विवादित बयानों से बीजेपी की मुश्किल खड़ी होती रही है बीजेपी उनके बयानों से किनारा करने की कोशिश हैं जरूर करती है लेकिन विपक्ष पार्टी को घेरने से नहीं चुकता सीहर से नवेज जाफरी के साथ आज तक देरो हमारे लिए वक्त हो गया है एक छोड़े से ब्रेका बने रहे हमारे साथ देखते रहे है आज तक हमारे दो जाफरे की करते हैं हमारे साथ देखते हैं